नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel CNC guru Mahendra Verma में। और मैं MAHENDRA VERMA आज आपके लिए एक बहुत ही खास वीडियो लेके आया हूं। जैसा कि दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि मैं आपके लिए एक सीरीज बना रहा हूं जिसमें जो सीएनसी मशीन के कैनेट cycle program है उनके लिए। तो दोस्तों आज जो है मेरा ये तीसरा वीडियो है। आज का जो वीडियो है वो G73 code, जिसका मतलब होता है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल, उसके ऊपर वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है कि हम लोग इसमें आज सीखेंगे कि पैटर्न रिपीटिंग साइकिल में किस प्रकार से जो हम लोग है टर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे साथी जिन्होंने अभी तक मेरा ये YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो पहले मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को देखने के बाद में लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलें। तो दोस्तों आइए देखते हैं हम आज का वीडियो।
तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो की। G73 जो कोड होता है वो किस प्रकार से काम करता है। तो दोस्तों G73 code का मतलब होता है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल। तो पैटर्न रिपीटिंग साइकिल का जो कोड है वो किस प्रकार से जॉब के ऊपर वर्किंग करता है तो मैं आज आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको इस ड्राइंग के बारे में बता देता हूँ कि जो हमारी ड्राइंग है वो किस प्रकार से है। तो ड्राइंग में सबसे पहले ये एक cylindrical job है और इसी cylindrical job में से हमको इस प्रकार की ये जो जॉब है ये बनानी है। तो ये जो जॉब है इसका जो सबसे बड़ा डाया जो है वो 40 mm का है और उसके बाद ये जो डाया है ये आपका 30 mm का है और उसके बाद जो डाया है आपका वो 20 mm का है। तो दोस्तों जो 20 mm का जो डाया है उसकी जो लंबाई है वो हमारी 30 mm है और जो डाया आपका 30 mm का है यहाँ से लेकर के यहाँ तक उसकी जो लंबाई है वो आपकी 35 mm है और जो आपका डाया 40 mm का जो लास्ट में सबसे बड़ा डाया है उसकी जो लेंथ है वो आपकी 40 mm है। तो दोस्तों जो डाया आपका 30 है तो डाया 30 के ऊपर एक आर पाँच लग रहा है आपका, यहाँ पे रेडियस लग रही है 5 की, तो 5 mm की रेडियस है। और ये जो जितनी भी डायमेंशन देख रहे हो ये सभी जो है डायमेंशन ये mm के अंदर है। तो हमारा जो पैटर्न रिपीटिंग साइकिल कोड है वो किस प्रकार से वर्किंग करता है तो उसके लिए मैं आज आपको बता रहा हूं कि जो हमारा पैटर्न रिपीटिंग साइकिल है वो इसी जो सामने आपको जो जॉब दिखाई दे रही है, ये जो फाइनल जॉब दिखाई दे रही है, इसी पैटर्न के आधार पर वर्किंग करेगा। तो सबसे पहले जो टूल आपका वो हवा में वर्किंग करता हुआ धीरे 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 मटेरियल को काटता रहता है। तो जैसे ये हमारी प्रोफाइल है तो टूल हमारा इस प्रकार से वर्किंग करेगा, पहले ऐसे हवा में वर्किंग करेगा और इस प्रकार से वर्किंग करता रहेगा, फिर नीचे की ओर कट लेगा, इस प्रकार से कटिंग करता रहेगा, ऐसे जाता रहेगा, धीरे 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 करके जो हमारा जो टूल है वो हमारी इसी प्रोफाइल के नज़दीक जो है वो वो पहुंच जाएगा इस प्रकार से।
वो इस प्रकार से इसी प्रोफाइल के ऊपर ही काम करेगा टूल हमारा। तो धीरे धीरे करता करता टूल जो है वो आपका यहाँ तक जो है वो पहुँच जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका जो ये ड्राइंग है इसके बारे में आपको सबसे पहले समझना है कि ड्राइंग जो है हमारी वो किस प्रकार से है। ड्राइंग मैंने आपको बता दी है और हमारे इसके अंदर कितने कोऑर्डिनेट बनेंगे तो उन कोऑर्डिनेट्स के बारे में भी मुझे पता होना चाहिए। तो टोटल इस जॉब के अंदर कितने कोऑर्डिनेट बनेंगे मैं कोऑर्डिनेट के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहला हमारा जो कोऑर्डिनेट है वो यहाँ से final coordinate, coordinate number number one, coordinate number two आपका है और यहाँ से आपकी रेडियस की शुरुआत होती है और यहाँ पर रेडियस आपकी खत्म हो जाएगी तो यहाँ पर कोऑर्डिनेट नंबर आपका तीन हो जाएगा और उसके बाद में यह ये वाला जो कोऑर्डिनेट नंबर चार और यहाँ पर जो है कोऑर्डिनेट नंबर पाँच। तो टोटल इसके अंदर पाँच कोऑर्डिनेट बनेंगे और बहुत ही सिंपल है इसका जो है वो प्रोग्राम बनाना। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं प्रोग्राम की। तो सबसे पहले हम लोग प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे कि प्रोग्राम की जो शुरुआत है वो किस प्रकार से होती है वो मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ओ लिखेंगे। ओ ओ जो होता है हमारा वो प्रोग्राम नंबर होता है। इसके आगे हमें चार डिजिट का एक प्रोग्राम नंबर डालेंगे, O one two three four, और इस चार डिजिट के नंबर के बाद में एंड ऑफ ब्लॉक का साइन लगाएंगे। तो ये हमारा एंड ऑफ ब्लॉक का साइन होता है। उसके बाद में मैं यहाँ पे सीक्वेंस नंबर डालूंगा एन वन। मैं टूल के लिए सीक्वेंस नंबर डाल रहा हूँ, आप अगर चाहो तो हर लाइन के लिए भी सीक्वेंस नंबर डाल सकते हो। प्रोग्राम की हर लाइन के आगे आप सीक्वेंस नंबर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं होम पोजीशन का कोड ले रहा हूँ G twenty eight U zero point zero W zero point zero, ये हमारा होम पोजीशन का कोड हो गया। इसके बाद में मैं टूल सेलेक्ट करूंगा कि कौन से टूल से मैं ये वाली जो जॉब है इसको बनाना चाहता हूं। तो टरेट का मैं टूल नंबर मान लो मैंने एक सेलेक्ट किया है, टी जीरो वन मैंने सेलेक्ट किया है, ये हमारा हो गया टूल नंबर। और इसकी ऑफसेट जो है वो मैंने tool number sorry offset number one में रखा है। तो ऑफसेट नंबर भी इसका एक है, ये जो है वो ऑफसेट, ये टूल नंबर हो गया, ये हमारा ऑफसेट नंबर हो गया। इसके बाद में मैं आरपीएम सेलेक्ट करूंगा तो मैं यहाँ पे जी नाइन्टी सेवन में इसको बनाना चाहता हूँ। तो जी नाइन्टी सेवन का जो मतलब होता है वो फिक्स आरपीएम होता है, तो फिक्स आरपीएम मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ जी नाइन्टी सेवन। यहाँ पे स्पिंडल की स्पीड जैसे मैंने यहाँ पर पंद्रह सौ आरपीएम रख लिया है पर मिनट, और स्पिंडल की जो रोटेशन है वो एम जीरो थ्री में मैंने इसको जो है वो रोटेट करवाया है स्पिंडल को। तो उसके बाद में मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर कोई जो ये मेरा पहला वीडियो जो अगर देख रहा है तो जिसको पता नहीं है कि प्रोग्राम जो होता है वो इंच में बनेगा या एमएम में बनेगा, तो एमएम के लिए जो कोड होता है वो आपका जी ट्वेंटी वन कोड होता है। जी ट्वेंटी वन का मतलब होता है एमएम डेटा इनपुट, और एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग का जो कोड होता है वो होता है हमारा जी नाइन्टी। जी नाइन्टी में हमारी जो एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग जो है वो बनती है। उसके बाद में जो अगला जो कोड है उसका मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक कोड और लगता है G ninety nine. G ninety nine code का मतलब होता है आपका feed M M per revolution. Feed M M per revolution अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप जी नाइन्टी नाइन का जो कोड है वो लगा सकते हैं।
तो दोस्तों अब हम लोग शुरुआत करेंगे हमारे इस जो जॉब है इसके बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं जो हमारा जो टूल है वो पीछे होम पोजीशन पे होता है, यहाँ पर होम पोजीशन है ये हमारी, तो ये होम पोजीशन पे टूल है। तो टूल को जब हम नज़दीक लेके आएंगे जॉब के, ये हमारी होम पोजीशन है टूल की, तो टूल जो है वो रैपिड में यहाँ पे आएगा जॉब के नज़दीक में। तो टूल को मैं यहाँ पर थोड़ा सा जो हमारा जो ये जॉब है इससे थोड़ा सा ऊपर ही मैं इसको रखूँगा। तो हमारी जो जॉब का जो डाया है वो 40 mm है, तो मैं हल्का सा इसको ऊपर थोड़ा सा रख लेता हूँ। मान लो मैं यहाँ पे जी जीरो एक्स की वैल्यू यहाँ पे मैंने 41 कर लिया है यहाँ पे, और 41.0, और Z को जो मैंने जॉब से एक mm दूर कर लिया, Z 1.0, और यहाँ पे मैंने M08 लगा करके कूलेंट को भी ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे मेरा कूलेंट भी ऑन हो चुका है, M08 में मैंने यहाँ पे कूलेंट को ऑन कर दिया है और ये एंड ऑफ ब्लॉक लगाया है। अब जो है वो मेरा जो है G73 कोड का जो है वो रोल यहाँ से शुरू होगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पे कोड लगाऊंगा G73। तो G73 कोड का मतलब आपको पता ही है पैटर्न रिपीटिंग साइकिल। यहाँ पर U लगेगा, इस U का मतलब है दोस्तों टोटल डेप्थ ऑफ कट, कि इस जॉब को बनाने के लिए मुझे कितने mm का जो डेप्थ ऑफ कट है, टोटल टोटल मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना जो टोटल डेप्थ ऑफ कट है वो मेरा आएगा। तो यहाँ से जो टोटल डेप्थ ऑफ कट है उसको निकालना भी मैं आपको लोगों को बताऊंगा कि टोटल डेप्थ ऑफ कट किस प्रकार से निकाला जाएगा। और उसके बाद में ये हमारी जो जॉब है वो आ, कितने कट में कटेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये तो हमारा डेप्थ ऑफ कट इन आपका जेड एक्सिस है, यहाँ पर आप W लगाएंगे तो W का मतलब है होता है total depth of cut in Z axis. और उसके बाद में यहाँ पर हमारा लगता है आर, तो आर का मतलब होता है नंबर ऑफ कट, कि हमारा जो ये जो प्रोग्राम है ये कितने कट के अंदर जो है वो कटेगा। तो सबसे पहले मैं यू, यू की वैल्यू निकालना आपको बताऊंगा कि यू की वैल्यू जो है वो किस प्रकार से हम लोग निकालेंगे। तो यू की वैल्यू निकालने के लिए हमें सबसे पहले ये ध्यान देना है कि हमारा सबसे बड़ा जो डाया है वो हमारा कितने एम एम का है, 40 एम एम का डाया है। तो 40 एम एम का डाया जो है वो हमारा, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लेंगे 40। तो एक फॉर्मूला होता है बड़ा डाया में से माइनस छोटा डाया करेंगे, तो हमारा बड़ा डाया जो है वो 40 का है और छोटा डाया जो है वो हमारा 20 का है। तो 40 माइनस ट्वेंटी डिवाइडेड बाई 2, तो 40 माइनस ट्वेंटी डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो यहाँ पर आ गया आपका 20 डिवाइडेड बाई 2 इक्वल टू आपका आएगा 10। तो आपका जो एक साइड का जो डेप्थ ऑफ कट है वो आपका जो आएगा वो 10 आएगा, और टोटल जो आपका नंबर ऑफ कट है वो आपका आएगा 20, नंबर ऑफ कट जो है वो 20 आएगा।
नंबर ऑफ कट जो है वो आपका 20 आएगा यहाँ पे। तो जो आपका यू है वो आप यहाँ पे आएगा आपका 10, वी मतलब आपका जो टोटल डेप्थ ऑफ कट है वो आपका है 10, और W में हमने कोई भी डेप्थ ऑफ कट नहीं लेना है तो यहाँ पर W की वैल्यू डालना जरूरी नहीं है। और यहाँ पर जो हमारा नंबर ऑफ कट है वो आपका ये जो 10 आया है इसका जो है वो डबल हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पे 20 डाल दिया है, तो नंबर ऑफ कट जो है वो हमारा 20 रहेगा और आपका डेप्थ ऑफ कट जो है टोटल वो आपका 10 रहेगा। उसके बाद में अगली लाइन पे आते हैं, G73 का कोड फिर से यहाँ पे लगेगा और P, P का मतलब आपको पहले ही पता है कि जो आपका फर्स्ट ब्लॉक होता है, फर्स्ट ब्लॉक में फाइनल प्रोफाइल जो होता है वो यहाँ पे वैल्यू डाली जाती है। यहाँ पे मैंने P की वैल्यू 100 डाल दी है। ये सेम वैल्यू जो है वो आपका G71, G72 and G73 तीनों के अंदर, तीनों के अंदर लगता है। और Q की वैल्यू जो होती है वो फाइनल प्रोफाइल का जो लास्ट ब्लॉक होता है उसके लिए होता है। 200 वैल्यू यहाँ पे मैंने डाली है। और उसके बाद में सेम वही यहाँ पे डालना है U, U फिनिशिंग कट है आपका, finishing allowance in X axis, तो यहाँ पे मैंने 0.1 mm का लिया है फिनिशिंग अलाउंस। और यहाँ पर W, W का मतलब मैंने यहाँ पे लिया है finishing allowance in Z axis, तो मैं यहाँ पर भी जो है वो 0.1 का मटेरियल जो है वो छोड़ रहा हूँ फिनिशिंग अलाउंस के लिए। और यहाँ पे मैंने फीड लगाई है 0.2 के हिसाब से। तो ये जो मेरी लाइन है ये कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे W की वैल्यू डालना कोई ज़रूरी नहीं है क्योंकि हम जो है वो फेसिंग नहीं कर रहे हैं, ओनली फॉर हम लोग जो है वो टर्निंग के अंदर चल रहे हैं। तो यहाँ पर जो है वो मेरा कोड आएगा N100 लगाएंगे हम लोग। प्रोग्राम की फर्स्ट लाइन आपकी यहाँ पे शुरुआत हो रही है तो N100 आएगा। एन का ये जो है, अब हम लोग यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट है वो स्टार्ट करेंगे। तो सारे जो सारे जो भी कोऑर्डिनेट है वो आपके G01 के अंदर आएंगे, G01। तो सबसे पहला पहला जो हमारा कोऑर्डिनेट है इस जॉब के अंदर वो आपका एक नंबर यहाँ पे है हमारा, तो डाया 20 का बन रहा है हमारा जो कोऑर्डिनेट नंबर है 1 पे। तो कोऑर्डिनेट नंबर 1 पे जो हमारा डाया है वो हमारा 20 mm का बन रहा है। तो x की वैल्यू यहाँ पे हमने 20 लगाना है, 20.0, और z की वैल्यू जो है वो हमारी 0.0 रहेगी। तो कि हमारा जो टूल है वो हमारा बिल्कुल 0 पे रहेगा और एंड ऑफ ब्लॉक लगाना आपने नहीं भूलना है। कोऑर्डिनेट नंबर 1 से 2 नंबर कोऑर्डिनेट पे अगर हम आ रहे हैं तो हमारा जो 2 नंबर कोऑर्डिनेट के ऊपर जो x की वैल्यू है वो तो आपकी 20 ही रहेगी, G01 x 20.0 and z आपका रहेगा 0.0, सॉरी z माइनस आपका हो जाएगा 30 का, तो z माइनस आपका 30 हो जाएगा।
Z minus thirty इसलिए हुआ है क्योंकि ऊपर x प्लस में होता है, x माइनस में होता है नीचे, और इधर जो होता है वो आपका z प्लस होता है और इधर जो होता है वो आपका z माइनस होता है। तो टूल आपका ये जो सेंटर लाइन है, ये सेंटर है आपका जॉब का, तो इधर की ओर अगर आपका टूल मटेरियल को काटता हुआ आगे की ओर बढ़ गया है तो z माइनस आपका टूल वो थर्टी में आ गया है। उसके बाद में दो नंबर कोऑर्डिनेट से जब हम लोग तीन नंबर कोऑर्डिनेट पे जा रहे हैं तो सामने जो है वो रेडियस लग रहा है पाँच का, तो जो हमारा जो पाँच का जो रेडियस है वो पाँच इधर से तो पाँच इधर से, तो डाया हमारा जो है तीस के ऊपर पूरा का पूरा जो रेडियस है वो जाएगा। तो x की वैल्यू जो आ जाएगी हमारी, तो ये जो रेडियस है ये हमारा देखिए इस प्रकार से डायरेक्शन है, तो ये जो है एंटी क्लॉकवाइज रेडियस है, तो एंटी क्लॉकवाइज रेडियस को लगाने के लिए G73 कोड का जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर कोड आएगा आपका जी सॉरी G73 नहीं, G zero three, G zero three, G zero three, X की वैल्यू आपकी हो गई थर्टी पॉइंट जीरो और आपका जो Z माइनस है वो कितना हो जाएगा, Z माइनस में आपका हो जाएगा यहाँ से लेकर के तीस एम एम तो ये है और पाँच एम एम का हमारा रेडियस है। तो यहाँ पर जब हमारा टूल रुका हुआ था तो यहाँ पर Z माइनस तीस था, और जैसे टूल हमारा रेडियस को ऐसे काटता हुआ आगे की ओर बढ़ जाएगा तो ये जो पाँच एम एम है वो भी हमारा जो है वो आगे की ओर बढ़ जाएगा। तो Z माइनस यहाँ तक हमारा हो जाएगा तीस और पाँच पैंतीस हो गया। और यहाँ पर आपने आर लगाना नहीं भूलना है, अगर आप आर नहीं लगाएंगे तो रेडियस जो है वो आपका कटेगा नहीं। तो आर आपने लगाया है यहाँ पे 5.0 एंड ऑफ ब्लॉक। आगे की जो प्रोग्राम की लाइन्स है वो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ। उसके बाद में तीन नंबर कोऑर्डिनेट से चार नंबर कोऑर्डिनेट पे आपको आपको पहुंचना है। तो चार नंबर कोऑर्डिनेट पे पहुंचने के लिए आपका जो डाया है वो आपका तीस एम एम का है। तो यहाँ पे हम लोग लगाएंगे G zero G zero one, X की value forty point zero, Z minus, Z minus आपका चार नंबर कोऑर्डिनेट पे हो जाएगा थर्टी एंड थर्टी फाइव, तो ये हो गया total sixty five point zero end of block. तो कोऑर्डिनेट नंबर चार से कोऑर्डिनेट नंबर पाँच पे जाएंगे। तो ये हमारा फर्स्ट कोऑर्डिनेट था और ये हमारा लास्ट कोऑर्डिनेट था। प्रोग्राम की जो लास्ट लाइन है उसके लिए हम लोग जो है वो Q की वैल्यू जो होती है 200 वो हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। तो N में यहाँ पर 200 आपका आएगा और x की वैल्यू जो है आपकी फिफ्टी फोर्टी हो जाएगी, x की वैल्यू 40.0 और आपका जो z माइनस है वो आपका 65 ही रहेगा, z माइनस आपका 65 ही रहेगा, क्योंकि आपका जो टूल है वो ऊपर की ओर गया है, नीचे आगे की ओर नहीं बढ़ा है। तो z माइनस आपका 65.0 ही रहेगा। तो ये जो हमारा यहाँ पर जो हमने इस प्रोफाइल के अनुसार जो कोऑर्डिनेट है वो यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। ये तो हमारे जो भी रफ कट थे वो हमने डाले हैं यहाँ पे। तो अब जो है वो आपका फिनिशिंग कट लगेगा। तो जी सेवेंटी का जो कोड होता है वो हमारा होता है फिनिशिंग साइकिल। तो यहाँ पे कोड लगेगा जी सेवेंटी पॉइंट, ये जी सेवेंटी लगेगा, जी सेवेंटी। यहाँ पर जो भी पी की वैल्यू है वो हमने डालनी है। फाइनल प्रोफाइल होता है ये, फाइनल प्रोफाइल कोऑर्डिनेट होता है। और यहाँ पर ये जो है वो क्यू टू हंड्रेड हमने यहाँ पे डालना है और एंड ऑफ ब्लॉक लगा देना है। तो ये हमारा फिनिश कट भी जो है वो कट गया। जो लास्ट का जो फिनिश कट है वो आपका बिल्कुल पूरा का पूरा इस प्रोफाइल के ऊपर इस प्रकार से वर्किंग करता हुआ जाएगा। जो भी मैंने यहाँ पर मटेरियल छोड़ा था, यू के अंदर पॉइंट वन फिनिशिंग के लिए छोड़ा था और डब्ल्यू के अंदर भी मैंने पॉइंट वन छोड़ा था फिनिशिंग के लिए, वो सारा का सारा मटेरियल जो आपका इस फिनिशिंग साइकिल के अंदर कट जाएगा। तो इसके बाद हम लोग जी एटी लगा करके इस कैनेड साइकिल को कैंसिल कर सकते हैं। उसके बाद में जी ट्वेंटी एट कोड लगाना है आपको होम पोजीशन पे पहुंचाने के लिए टूल को, zero point zero U zero point zero और डब्ल्यू जीरो पॉइंट जीरो। तो टूल जो है आपका वो होम पोजीशन पे पहुंच गया है। इसके बाद में आप यहाँ पर एम जीरो नाइन लगा करके कूलेंट को ऑफ कर सकते हैं और एम जीरो फाइव लगा करके स्पिंडल को भी स्टॉप कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको एम थर्टी लगा करके प्रोग्राम को एंड करना है। अगर आप एम थर्टी नहीं लगाएंगे तो आपका जो प्रोग्राम है वो एंड नहीं होगा। एम थर्टी का मतलब होता है end of program and rewind. तो जो हमारा जो प्रोग्राम है वो इस प्रकार से जो है वो कंप्लीट हो गया है। तो मैं आपको जो ये जो मेन जो इसका जी सेवेंटी थ्री का जो मतलब है ये आपको एक बार और मैं आपको बता देता हूँ। जी सेवेंटी थ्री मतलब होता है आपका pattern repeating cycle. U U जो होता है आपका वो होता है आपका टोटल डेप्थ ऑफ कट। जो टोटल डेप्थ ऑफ कट है वो आपका एक साइड से कितना है दस है और एक साइड से कितना है दस है। तो टोटल डेप्थ ऑफ कट आपका बीस है। उसके बाद में डब्लू जो है वो depth of cut in Z axis होता है, तो जेड एक्सिस में हमने कोई भी डेप्थ ऑफ कट नहीं डालना है। यहाँ पर आ रहा है आपका आर, तो आर का मतलब होता है आपका नंबर ऑफ कट। ये जो हमारा जो टूल है, ये जो हमारा टूल है, ये टोटल जो कट लगाएगा वो 20 कट के अंदर इस प्रोग्राम को पूरा करेगा। ये जो हमारा जो आर ट्वेंटी का मैंने यहाँ पे लिखा है, आर ट्वेंटी इसी लाइन के आगे, तो ये टोटल जो है वो 20 कट के अंदर लगाएगा। जितना आपका डेप्थ ऑफ कट है ये आपका इससे डबल करना है आर को। और ये जो है आपका जी सेवेंटी थ्री का कोड दोबारा से लगेगा यहाँ पे। पी हंड्रेड का मतलब आपको पता ही है कि ये फाइनल प्रोफाइल का जो ब्लॉक होता है वो उसके लिए है, ये फर्स्ट प्रोफाइल के लिए, फर्स्ट ब्लॉक के लिए, ये लास्ट ब्लॉक के लिए, फाइनल प्रोफाइल के लिए। ये मैंने यहाँ पे यू के ऊपर जो मटेरियल है वो छोड़ रखा है फिनिशिंग अलाउंस के लिए, और यहाँ पे ये जेड एक्सिस पे मैंने मटेरियल को छोड़ा है। तो दोस्तों आज का जो ये वीडियो है आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो वीडियो है, ये जो टूल है किस प्रकार से ये वर्किंग करेगा। तो मैं इस ये जो वीडियोज़ आपके लिए बना रहा हूँ इनका जो प्रैक्टिकल है वो भी आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।